हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल tata auto tech में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है tata bs4 Ajinkya engine की comman rail. पिछले वीडियो में आपने देखा दोस्तों tata bs4 umbrella engine की comman rail के बारे में मैंने बताया था कि उसका कितना प्रेशर होता है, और आज मैं आपको बताऊंगा tata bs4 Ajinkya engine की comman rail के बारे में। दोस्तों, फॉल्ट कोड की बात करें तो हाई प्रेशर का इसका भी 553 ही कोड होता है, और इसमें पीछे एक ये पिन लगती है, आप देख सकते हैं। सेंसर इसका हमने हटा रखा है क्योंकि ये एक्सीडेंटल गाड़ी का इंजन है तो हमने किसी कारणवश ये हटा लिया, लेकिन आपको पता ही है यहाँ इस जगह पे सेंसर लगता है। दोस्तों, इसमें जो है सारी पाइपें जो है ऊपर की साइड में ही लगती है, और अम्ब्रेला वाली में एक पाइप जो है मेन पाइप वो यहाँ पे साइड में होती है, और इसमें टोटल आठ पाइप है। आठ छः तो सिलेंडर की हो गई नोजल की, और दो पाइप जो है ये हाई प्रेशर पंप से आती है। दोस्तों, इसकी अगर प्रेशर की बात करें तो इसका जो प्रेशर है वो समथिंग 1600 बार है, और दोनों का काम सेम ही है, और उसमें भी रिटर्न नहीं आना चाहिए और इसमें भी नहीं आना चाहिए। यानी अगर रिटर्न अगर इसमें आए तो भी पर मिनट समथिंग फाइव ड्रॉप्स, यानी पाँच बूंद से भी कम डीजल इसमें आना चाहिए, और वे अगर नहीं भी आए तो कोई तकलीफ़ नहीं है, वैसे इसमें आना नहीं चाहिए। और इसमें एक आगे ये रिटर्न वाल लगा हुआ है, ये इसका आप देख सकते हैं हमने चेंज कर रखा है। ये गाड़ी एक्सीडेंट होने से पहले भी इसको हम ही काम करते थे इसका। इसमें होता क्या है, ये comman rail जो है अगर ये वाल ही ख़राब होता है ज़्यादातर, ये वाल ख़राब होने पे ये comman rail का कॉस्ट जो है बहुत ज़्यादा है। अभी तो ये मार्केट में ये वाल अवेलेबल है, मिल जाता है, ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं है। मेरे हिसाब से पंद्रह सौ से सत्रह सौ रुपये समथिंग इसकी कॉस्ट होगी ओरिजिनल बॉस का। और कंपनी में क्या होता है, ये अलग से नहीं मिलता है वाल, और ये comman rail ही हमें बदलनी पड़ती है। ये इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, कम से समथिंग सत्ताईस से बत्तीस हज़ार तक इसकी कॉस्ट है, इसकी रेट है। सो दोस्तों, अगर ये अगर वाल ख़राब होगा तो हमें कैसे पता चलेगा? अगर ये वाल ख़राब होगा तो ये जो पाइप है सबसे पहले इसमें ये एक लॉक लगा हुआ है, ये लॉक है, इस तरीके से इसको प्रेस करके बाहर की तरफ खींचोगे तो ये बाहर निकल जाएगी। और उसके बाद में हमें गाड़ी में गाड़ी को स्टार्ट कर लेना है। गाड़ी जब स्टार्ट करोगे तो आप हाई आरपीएम पे थोड़ा गाड़ी को एक्सीलेटर दोगे, आरपीएम जब बढ़ाओगे तो इसमें डीजल आने लगेगा। अगर ये रिटर्न वाल ख़राब होगा तो इसमें से रिटर्न डीजल आएगा, इसमें से रिटर्न डीजल नहीं आना चाहिए। अगर इसमें से अगर चार या पाँच ड्रॉप से ज़्यादा अगर डीजल आ रहा है तो ये रिटर्न वाल आपका ख़राब हो सकता है। आप इसको चेंज कर दीजिए खुद ही ऊपर का ऊपर। ये बूस्ट प्रेशर सेंसर इसमें लगा हुआ है, यहाँ से बूस्ट प्रेशर सेंसर में एक स्क्रू लगा हुआ है, इस स्क्रू को खोल लीजिए, यहाँ से बाहर निकाले बूस्ट प्रेशर सेंसर को, और ये अट्ठारह नंबर पाने से इसी जगह पे खुल जाएगा, यानी करीब पाँच मिनट का ही काम है।
तो आप इस तरीके से सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार जो भी खर्चा होने वाला उस, उसको बचा सकते हैं। और अगर ये comman rail डायरेक्ट हो जाएगी यानी रिटर्न देने लगेगी तो आपके इनसाइड में भी एक फाइव फाइव नाइन कोड एक्टिव हो जाएगा। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है, अगर कस्टमर की जो शिकायत है वो ये रहेगी कि गाड़ी दब रही है, गाड़ी एक्सीलेटर नहीं ले रही है या चढ़ाई पे एकदम से दम तोड़ देती है, कुछ इस तरीके से कस्टमर की शिकायत रह सकती है। अगर कस्टमर इस तरह की शिकायत करता है तो आप इस पाइप को खोल के एक बार चेक कर सक कर सकते हैं एक्सीलेटर देके। अगर आपको लगता है इसमें डीजल आ रहा है तो आप कुछ भी मत कीजिए, सीधा इसी को चेंज कर दीजिए, गाड़ी एकदम ओके हो जाएगी। और अगर ये सेंसर ख़राब होगा या ये पिन वगैरह अगर ख़राब होगी तो उसमें गाड़ी जो है एक्सीलेटर छोड़ सकती है और गाड़ी मिसिंग करेगी, गाड़ी की आवाज़ जो है पूरी तरीके से बिगड़ जाएगी, यानी बिल्कुल एक आवाज़ गाड़ी की नहीं रहेगी। और ये है सेंसर के संकेत। ये सब बिना लैपटॉप के आपको चेक करने की जानकारी मैं बता रहा हूँ कि रेल कैसे हम चेक करेंगे। अगर लैपटॉप है तो आप वैसे भी इसका प्रेशर से चेक कर सकते हो कि हाई आरपीएम पे इसका 1600 बार प्रेशर होना चाहिए। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको ज़रा सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।